नमस्कार प्यारे दोस्तों, एक बार फिर बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel पे। और फ्रेंड्स, लगातार रिवीजन ही सफलता की कुंजी होती है, ये आप सभी को पता है। अगर आप रिवीजन नहीं करते हैं तो सभी आंसर्स को भूलने लगते हैं। तो जो भी आज तक आपने पढ़ा है उसे अपने नोट से, बुक से, यूट्यूब से लगातार रिवाइज करते रहिए और हमारे चैनल पे अपलोड किए जाने वाले वीडियोस को पूरा पूरा देखिए ताकि आपके एग्जाम की प्रिपरेशन हो सके और आपको सफलता मिल सके rajasthan pti एवं UP TGT 2022 vaccancy में। आपकी प्रिपरेशन एवं रिवीजन पर्पज से ही इस चैनल पे लगातार वीडियोस अपलोड किए जा रहे हैं। So let's start with question number one. निम्न में से चैलेंज प्रतियोगिता का प्रकार कौन सा है? तो option number four is correct here, pyramid king type. Okay, pyramid king type जो है वो उसमें शामिल किया जाता है चैलेंज प्रतियोगिता को। चैलेंज प्रतियोगिता जो है वो पिरामिड किंग टाइप में आता है। नेक्स्ट, अंतर विद्यालय खेल के लाभ कौन से होते हैं? देखिए तो कौशल में दक्षता का विकास, जीतने पर अत्यधिक जोर, जो है आपका, ये इसमें से ऑप्शन नंबर वन ही सही होगा कि कौशल में दक्षता का विकास करना, ये इंट्राम्यूलर जो कॉम्पिटिशन्स होते हैं उनके मेन बेनिफिट के रूप में जाना जाता है। Let's move to next question कि अगर 21 टीमों के सिंगल नॉकआउट टूर्नामेंट में मैचों की संख्या निकालनी है तो कितना होगा? देखिए तो मैचों की संख्या 20 होगी और फॉर्मूला होगा N N minus one upon two, तो इसे आप कैलकुलेट कर लीजिएगा। Let's move to next question. निम्नलिखित में से इंट्राम्यूलर प्रतियोगिता का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? तो option number D is correct here, उपरोक्त सभी। फिर से बात की जा रही है देखिए इंट्राम्यूलर कॉम्पिटिशन्स की कि विद्यार्थियों में सहयोग की भावना विकसित करना, विद्यार्थियों को शारीरिक रूप से बलिष्ठ बनाना, खेल प्रतिभाओं की खोज करना, उपरोक्त सभी इज करेक्ट आंसर. इंट्राम्यूलर प्रतियोगिता की क्रियाएं कौन सी होती हैं? तो किस तरह की होती हैं? देखिए बड़े खेल, मनोरंजनात्मक, तालबद्ध क्रियाएं और रचनात्मक क्रियाएं, ये सभी उपरोक्त सभी इज करेक्ट आंसर. इस सभी प्रकार के खेल इंट्राम्यूलर कॉम्पिटिशन्स में शामिल किए जाते हैं। सबसे अच्छी अध्यापन की विधि निम्न में से कौन सी होती है? तो आप सभी को पता है कि जो दोनों तरफ की सक्रियता वाली विधि जो है वो सबसे अच्छी अध्यापन की विधि कहलाती है। निम्नलिखित में से कौन सा उत्तम प्रस्तुति तकनीक है? और प्रेजेंटेशन की बात की जा रही है तो देखिए, और शारीरिक शिक्षा की हम बात कर रहे हैं तो option number one is correct here, प्रदर्शन यानी कि डेमोन्स्ट्रेशन मेथड सबसे अच्छी होती है Physical Education में। पाठ्य योजना के उद्देश्य कैसे होने चाहिए? तो देखिए आपको बता दें option number one is correct here that विषय वस्तु पर विशेष ध्यान दिया जाना चाहिए, ये सही है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। पाठ्य योजना के उद्देश्यों में मुख्य रूप से विषय वस्तु पर ध्यान देना शामिल होना चाहिए। दस टीमों के डबल लीग प्रणाली द्वारा कुल कितने मैच खेले जाएंगे? And option number two is correct here, यहाँ पे 45। ओके फ्रेंड्स, फॉर्मूला क्या होगा? देखिए एन एन माइनस वन।
नेक्स्ट क्वेश्चन, आठ टीमों की सिंगल लीग प्रतियोगिता द्वारा N N minus one upon two होगा यहाँ पे फॉर्मूला। ओके, और आठ टीमों की सिंगल लीग प्रणाली द्वारा कुल कितने मैच खेले जाएंगे? नंबर ऑफ टीम एट है, सिंगल लीग प्रणाली की बात की जा रही है तो कितने मैच खेले जाएंगे? तो option number one is correct here, twenty eight. पंद्रह टीमों के नॉकआउट प्रणाली से तीसरा तथा चौथा स्थान भी निकालने के लिए कितने मैच खेले जाएंगे? Option number two is correct here, पंद्रह ही मैच खेले जाएंगे। ओके, लीड अप गेम सहायक होते हैं तो किसमें सहायक होते हैं? देखिए option number four is correct here, मनोरंजन उपलब्ध कराना तथा कौशल बढ़ाना। जनसंपर्क की विधि निम्न में से कौन सी होती है? ओके फ्रेंड्स, बात की जा रही है जनसंपर्क की विधि की, तो देखिए आपको बता दें option number D is correct here, that उपरोक्त सभी, यानी कि खेल दिवस, प्रदर्शनियां यानी एग्जीबिशन, रैली और जो स्पोर्ट्स डे, ये सभी जो हैं जनसंपर्क में शामिल किए जाते हैं। शारीरिक शिक्षा में जनसंपर्क का उद्देश्य कौन सा नहीं होता है, ये आपको बताना है। Option number three is correct here. जनता से धन इकट्ठा करना ये जनसंपर्क का उद्देश्य नहीं होता। इसके अलावा शारीरिक शिक्षा के प्रति गलत धारणाओं को दूर करना, कॉलेज की प्रगति की सूचना जनता को देना तथा शारीरिक शिक्षा के कार्यक्रम की जानकारी जनता को देना, ये जनसंपर्क के मुख्य उद्देश्य के रूप में जाने जाते हैं। टेब्यूलर पद्धति संबंधित होती है, किससे संबंधित होती है? ऑप्शन नंबर वन लीग प्रतियोगिता से इसका संबंध है। विद्यार्थियों को पांच वर्गों में किस पद्धति में बांटा जाता है? ऑप्शन नंबर वन मुंबई पद्धति इज करेक्ट आंसर. विद्यार्थियों के वर्गीकरण में किस विधि में ऊंचाई को नहीं माना गया है? Option number three is correct here, Y F C A पद्धति। शारीरिक शिक्षा में शिक्षण के किस साधन द्वारा रचना, रचनात्मक शक्ति का विकास होता है? Option number four is correct here, model के द्वारा। मॉडल के द्वारा जो है शारीरिक शिक्षा में शिक्षण के मॉडल के द्वारा ही रचनात्मक शक्ति का विकास किया जा सकता है। शारीरिक शिक्षा शिक्षण में कौन सा श्रव्य साधन नहीं है? और बात की जा रही है कौन सा ऑडियो एड नहीं है। देखिए श्रव्य की बात की जा रही है जिसमें सुनाई नहीं देता है, दिखाई देता है, तो फिल्म स्लाइड की बात की जा रही है। Option number C is correct here. शारीरिक शिक्षा शिक्षण में कौन सा श्रव्य है? अब देखिए दूसरा अपोजिट क्वेश्चन है कि कौन सा श्रव्य है, इसमें से शारीरिक शिक्षा में जो टीचिंग एड यूज किए जाते हैं उनमें से कौन सा किससे सुनाई देता है? तो ऑप्शन नंबर जो है यहाँ पे उपरोक्त सभी इस करेक्ट आंसर, क्योंकि टीवी, वीडियो टेप, रेडियो सभी में सुनाई देती हैं, जो भी कंटेंट होता है बच्चों को समझाने के लिए वो हम सुन सकते हैं, तो ये श्रव्य साधन में आता है। शारीरिक शिक्षा शिक्षण में कौन सा श्रव्य दृश्य साधन, श्रव्य दृश्य साधन यानी कि ऑडियो विजुअल एड दोनों है, दिखाई भी देता है कंटेंट हमें और सुनाई भी देता है। तो option number one is correct here, video tape is correct answer. शारीरिक शिक्षा में खेल का कौशल सिखाने के लिए सबसे अच्छी विधि कौन सी है? तो देखिए पूर्ण अंश पूर्ण विधि। ऑप्शंस को आप ध्यान से पढ़ा कीजिए, उसके बाद ही आंसर किया कीजिए। पूर्ण अंश पूर्ण विधि is correct answer. Next question, league tournament के लिए फिक्सचर बनाने की कितनी विधियां होती हैं? तो तीन प्रकार की विधियां होती हैं। शारीरिक शिक्षा में पाठ्य योजना कितने प्रकार की होती है? तो आपको बता दें दो प्रकार की होती है, सामान्य एवं स्पेसिफिक यानी कि विशिष्ट पाठ्य योजना। विद्यार्थियों को साइकिल के पहियों के तारों के समान खड़ा किया जाता है, तो इस प्रकार की संरचना को हम क्या कहते हैं? तो option number three is correct here, इसे स्पोक संरचना के नाम से जाना जाता है। शारीरिक शिक्षा शिक्षण में कौन सा श्रव्य साधन है? Option number two is correct here, radio. Okay, इसके अलावा बुलेटिन बोर्ड, फिल्म स्लाइड और पोस्टर में हमें सिर्फ दिखाई देता है, तो वो जो है दृश्य साधन के रूप में ये जाने जाते हैं, और बाकी जो रेडियो है वो श्रव्य साधन में आता है। एकल league tournament, single league tournament में भाग लेने वाली टीमों की संख्या 16 है, तो मैचों की संख्या कितनी होगी? Option number two is correct here, 120। शारीरिक शिक्षक के लिए अनिवार्य योग्यता क्या है? तो option number three is correct here, स्नातक प्लस शारीरिक शिक्षा में स्नातक डिग्री इज करेक्ट आंसर. विद्यार्थियों को स्पोक संरचना में किसके लिए खड़ा किया जाता है? Option number three is correct here, PT के लिए। कक्षा में विद्यार्थी स्वेच्छानुसार शिक्षक के सामने खड़े होते हैं, ऐसी संरचना को क्या कहते हैं? तो इसे मुक्त संरचना के रूप में जाना जाता है। किस प्रतियोगिता में सभी टीमों को एक दूसरे के साथ मैच खेलना होता है? एंड ऑप्शन नंबर यहाँ पे आपको बता दें three is correct here, league प्रतियोगिता, सभी टीमों को एक दूसरे से मैच खेलना होता है। शारीरिक शिक्षा में शिक्षण को प्रभावित करने वाला निम्न में से कौन सा तत्व नहीं है, आपको बताना है। Option number three is correct here, कौन सा तत्व नहीं है? निर्णय लेने की क्षमता। तो देखिए बात कर लेते हैं कि शारीरिक शिक्षा में शिक्षण को प्रभावित करने वाले तत्व कौन कौन से हैं। तो विषय वस्तु, सुविधाओं की उपलब्धता, सुरक्षात्मक साधन, ये सभी है। ओके फ्रेंड्स, कुछ डाउट है अगर आपको तो आप इसका आंसर भी लिखिएगा कमेंट बॉक्स में। निर्णय लेने की क्षमता जो है शारीरिक शिक्षा में नहीं आता है, लेकिन ये भी कहीं ना कहीं उपयोगी होता है। तो इस आंसर का, इस क्वेश्चन का आंसर आप लिखिएगा जरा कमेंट बॉक्स में। निरीक्षक का मुख्य कर्तव्य क्या होना चाहिए, ये पूछा जा रहा है नेक्स्ट क्वेश्चन में। तो option number three is correct here, परामर्श देना निरीक्षक का मुख्य कर्तव्य होना चाहिए। मूल्यांकन में क्या शामिल होता है mainly? Option number C is correct here, का व खा दोनों यानी कि मेजरमेंट एंड टेस्ट दोनों ही इवैल्यूएशन में शामिल किए जाते हैं। सिंगल नॉकआउट टूर्नामेंट में कुल टीमों की संख्या 14 है, तो कुल चक्र चक्रों की संख्या कितनी होगी? Option number two is correct here, four. Friends आप देख रहे हैं लगातार कि टूर्नामेंट और टूर्नामेंट से रिलेटेड, कंपटीशन से रिलेटेड बहुत से क्वेश्चंस बन रहे हैं इस क्वेश्चन पेपर में, तो आप इस टॉपिक को एक बार ज़रूर रिवाइज कर लीजिएगा ताकि सभी फॉर्मूले आपको याद हो जाए वापस से। मूल्यांकन एक प्रक्रिया है, कैसी प्रक्रिया है? एक निरंतर प्रक्रिया है। मूल्यांकन एक निरंतर प्रक्रिया में शामिल किया जाता है। Let's move to next question and the next question is asking that मूल्यांकन उद्देश्य बनाता है और क्या बनाता है? Option number two is correct here, स्पष्ट is correct answer. 14 टीमों के नॉकआउट टूर्नामेंट में कितनी बाई दी जाएगी? Option number two is correct here, दो बाई दी जाएगी। मूल्यांकन सहायक होता है तो किसमें सहायक होता है? उपरोक्त सभी में, यानी उचित शैक्षिक निर्देशन में, पाठ्यक्रम के परिवर्तन में, विद्यार्थियों के वर्गीकरण में, उपरोक्त सभी में मूल्यांकन सहायक होता है। पाठ्यक्रम को प्रभावित करते हैं तो क्या प्रभावित करते हैं? का व खा दोनों, यानी व्यक्तिगत कारक और साथ ही साथ वातावरण जन्य कारक दोनों को ही पाठ्यक्रम में शामिल किया जाता है। शारीरिक शिक्षा का पाठ्यक्रम किस दर्शन पर आधारित होता है? Option number two is correct here, सामाजिक दर्शन पर आधारित होता है शारीरिक शिक्षा का पाठ्यक्रम। जी हाँ दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है देखिए यहाँ पे, क्योंकि मनोवैज्ञानिक दर्शन भी दिया हुआ है ऑप्शन और सामाजिक दर्शन भी दिया हुआ है, तो आप इसे पढ़ लीजिए अच्छे से, इन सभी क्वेश्चंस को रिवाइज करते चलिए हमारे साथ कि शारीरिक शिक्षा का पाठ्यक्रम सामाजिक दर्शन पर आधारित होता है। और अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट होता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के जरूर बताया कीजिए। पाठ्यक्रम होना चाहिए तो कैसा होना चाहिए? उपरोक्त सभी, यानी कि बालकों की रुचियों पर आधारित, भेदभाव से रहित और व्यक्तित्व का विकास करने वाला सभी होना चाहिए। एक अच्छे पाठ्यक्रम में सभी को शामिल किया जाता है, सभी विशेषताओं को। खेल उपकरणों का सबसे अधिक उपयोग करना चाहिए कब? उपरोक्त सभी, यानी प्राइमरी विद्यालय पर, माध्यमिक विद्यालय, महाविद्यालय स्तर, सभी विद्यालय सभी स्तर पर, यानी प्राइमरी, जूनियर, सीनियर और कॉलेज लेवल पर खेल उपकरणों का सबसे अधिक उपयोग करना चाहिए। ये करेक्ट आंसर है। खेल को विकसित करने के लिए सबसे अधिक आवश्यक क्या होता है? तो option number four is correct here, खेल प्रबंधन। शारीरिक शिक्षा का प्रबंधन एवं प्रशासन एक प्रक्रिया है, तो कैसी प्रक्रिया है? देखिए, विकासशील प्रक्रिया है। शारीरिक शिक्षा के प्रबंधन एवं प्रशासन की प्रक्रिया आधारित होनी चाहिए, तो किस पर आधारित होनी चाहिए? शैक्षणिक दर्शन पर आधारित होनी चाहिए। खेल प्रबंधन एवं प्रशासन में मूल्यांकन है तो कैसा है? आवश्यक is correct answer. Okay, next question की ओर मूव करते हैं। इंट्राम्यूरल कार्यक्रम हमें प्रदान करता है तो सहभागिता is correct answer. Okay, 48 option number D यहाँ पे करेक्ट होगा। देखिए, क्योंकि उपलब्धि, इन्वॉल्वमेंट, उत्साह सभी शामिल किए जाते हैं इंट्राम्यूरल कंपटीशन में, तो उपरोक्त सभी इस करेक्ट आंसर। दो संस्थानों के मध्य होने वाली प्रतियोगिता को, यानी चार दीवारी के बाहर एक संस्थान और फिर दूसरे संस्थान के मध्य, तो इसे एक्स्ट्रा म्यूलर कंपटीशन के रूप में जाना जाता है। और एक किसी संस्थान के अंदर यानी चार दीवारी के अंदर जो प्रतियोगिता आयोजित होती है उसे इंट्राम्यूरल प्रतियोगिता के नाम से जाना जाता है। ब्लैक बोर्ड एक शिक्षण साधन होता है, तो option number two is correct here, दृश्य साधन होता है जिसमें सिर्फ दिखाई देता है, उसमें कुछ भी, उससे कुछ ऑडियो नहीं होता है, यानी सुनाई नहीं देता है, इसलिए वो दृश्य साधन में ही सिर्फ आता है। खेल प्रबंधन क्या है? कला और विज्ञान दोनों है। Option number C is correct here. Intramural प्रतियोगिता से आप क्या समझते हैं? ऑप्शन नंबर का is correct here, संस्थान के भीतर आयोजित प्रतियोगिता। अध्यापन की एक विधि निम्नलिखित में से कौन सी है? Option number three is correct here, प्रदर्शन, डिमॉन्स्ट्रेशन। शारीरिक शिक्षा अध्यापक का गुण कैसा होता है, क्या होना चाहिए उसमें देखिए तो मेनली खा अच्छा निष्पादक होना इज करेक्ट आंसर, स्किलफुल। आदेश विधि का उपयोग होता है किसमें होता है? ट्रैक और फील्ड इवेंट्स में आदेश विधि का प्रयोग किया जाता है। Okay, question number 55, sorry sorry friends, marching में, ये देखिए मार्चिंग, जब मार्च पास्ट होता है तो कमांड्स देनी होती है, तो ट्रैक और फील्ड इवेंट में मार्चिंग, सॉरी क्या हो रहा है ये थोड़ा सा आंसर्स रॉन्ग हो रहे हैं कहीं कहीं, पर मैं करेक्ट करती चल रही हूँ दोस्तों, सो सॉरी फॉर that. तो मार्चिंग में आदेश विधि का उपयोग होता है। एक्चुअली सारे आंसर्स को, ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस को हम एक ही वीडियो में कवर करने की कोशिश करते हैं, इसलिए कई बार मिस्टेक्स हो जाती हैं, तो आप इग्नोर करें प्लीज़। और अगर आपको करेक्ट आंसर पता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख दिया कीजिए दोस्तों। खेलों के लिए उपयोगी शिक्षण साधन कौन सा है? Option number four is correct here, दृश्य श्रव्य साधन जो है वो शिक्षण साधन में सबसे ज़्यादा उपयोगी है। निम्न में से कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट कौन सा है? देखिए तो आपको बता दें लीग कम नॉकआउट, जिसमें दो प्रकार के टूर्नामेंट को कंबाइंड रूप में शामिल किया जाता है, तो वो कंबाइंड टूर्नामेंट कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट में आते हैं। सीडिंग कितने प्रकार की होती है? तो तीन प्रकार की होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सॉरी दो प्रकार की होती है सीडिंग, टू टाइप्स की होती है। Option number two is correct here. खेल प्रबंधन का क्षेत्र निर्भर होता है, किस पर निर्भर होता है? तो उपरोक्त सभी पर, यानी कर्मचारियों पर, सुविधाओं पर, वित्त पर। शारीरिक शिक्षा कार्यक्रम के प्रबंधन के लिए सर्वोत्तम साधन कौन सा है? Option number one is correct here, जनतांत्रिक is correct answer. Let's move to next question, and the next question is asking that PBES का तात्पर्य निम्न में से कौ, कौन सा है? तो planning, programming, budgeting, evaluation of system, यानी कि option number four is correct here. Planning, programming, budgeting, evaluation and system, PBES। खेल प्रबंधन में सबसे कठिन प्रबंधन किसका होता है? तो फ्रेंड्स इसका आंसर भी मुझे थोड़ा सा डाउट है, तो आप इसका आंसर भी कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, क्योंकि मैदान का होगा या कर्मचारी का होगा, इन दोनों ही ऑप्शंस में मुझे थोड़ा सा डाउट हो रहा है। खेल प्रबंधन में सबसे कठिन प्रबंधन किसका होता है? वैसे तो मैं ऑप्शन नंबर वन के साथ ही जाऊंगी, लेकिन आंसर शीट में कर्मचारी का लिखा हुआ है, तो आप बताइएगा कि इसका करेक्ट आंसर क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन, खेल प्रबंधन के लिए प्राचीनतम अभिव्यक्ति कही गई।
ऑप्शन नंबर का इज करेक्ट here जो होती है वो क्या होती है? खेल प्रबंधन के लिए प्राचीनतम प्राचीनतम अभिव्यक्ति कौन सी है? तो प्रशासन। निम्न में से कौन से कारक कक्षा प्रबंधन को प्रभावित नहीं करते? जी हाँ दोस्तों, ऑप्शन नंबर घा इज करेक्ट here, सामाजिक स्तर। कक्षा प्रबंधन की बात की जा रही है तो सामाजिक स्तर। मानवीय तत्वों को संगठित करना आधारभूत सिद्धांत है। ऑप्शन नंबर का इज करेक्ट here, संगठन व प्रशासन। प्रतियोगिता योजना के ब्लूप्रिंट को रणनीति के नाम से जाना जाता है। Option number C is correct here. Okay, प्रबंधन के आधारभूत कार्य उपरोक्त सभी होते हैं, यानी नियोजन एवं संगठन, निर्देशन एवं कार्यक्रम, आर्थिक एवं प्रबंधन, सभी करेक्ट आंसर है। खेल प्रबंधन की आखिरी कड़ी कौन सी होती है? Option number one is correct here, नियंत्रण एवं मूल्यांकन। इंट्राम्यूरल एवं एक्स्ट्राम्यूरल खेल प्रतियोगिताएं योगदान करती हैं किसमें? तो option number two is correct here, शैक्षिक लक्ष्य में। खेल प्रबंधन में प्रथम चरण क्या होता है? ऑप्शन नंबर घ इज करेक्ट here, आधुनिक सिद्धांत। खेल प्रबंधन में प्रथम चरण क्या होता है ये कहा जा रहा है। देखिए तो आधुनिक सिद्धांत करेक्ट आंसर दिया है यहाँ पे अकॉर्डिंग टू ऑप्शन। और वैसे तो प्लानिंग मेन होता है, लेकिन बजट की प्लानिंग जो है वो करेक्ट होगा या आधुनिक सिद्धांत करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नीचे दिए गए में से कौन सी प्रबंधन पद्धति नहीं है? तो option number C is correct here, व्यवस्थित विश्लेषणात्मक सिद्धांत। ओके, कौन सी प्रबंधन की पद्धति नहीं है? तो व्यवस्थित विश्लेषणात्मक सिद्धांत जो है वो नहीं है। इसके अलावा क्लासिकल सिद्धांत, नव क्लासिकल सिद्धांत एवं आधुनिक सिद्धांत जो है वो प्रबंधन पद्धति में शामिल किए जाते हैं। नीचे दिए गए विकल्पों में से कौन सा प्रबंध का सिद्धांत नहीं है? ऑप्शन नंबर घ इज करेक्ट here, वातावरण। इसके अलावा अनुशासन, कार्य का विभाजन, निर्देशन, ये सभी प्रबंधन में शामिल किए जाते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी एक पर्यवेक्षण की विधि नहीं है? Option number four is correct here, एकत्रित होना। इसके अलावा दौरा करना, सम्मेलन करना, कार्यशाला, ये सभी जो है पर्यवेक्षण में शामिल किए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रबंधन का कार्य नहीं है? तो ऑप्शन नंबर आपको बता दें यहाँ पे option number four is correct here, that विषय वस्तु। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी सामान्य उद्देश्य अथवा उद्देश्यों की प्राप्ति के लिए विशिष्ट अंगों का मैत्रीपूर्ण संयोजन ही संगठन कहलाता है, कथन किसका है? तो ऑप्शन नंबर का is correct here, H L H Heaney is correct answer. Next, निम्नलिखित में से कौन सा एक कौन सा एक नेतृत्व का गुण नहीं है? तो option number four is correct here, ऊंचाई।
ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी एक पर्यवेक्षण की विधि है? ओके, तो कौन सी है? का नंबर, यानी कि सम्मेलन पर्यवेक्षण की एक विधि में शामिल किया जाता है। पाठ्य योजना की भाषा नहीं होनी चाहिए, तो अस्पष्ट एवं कठिन दोनों, का व खा दोनों करेक्ट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन सा एक कॉम्बिनेशन टूर्नामेंट का प्रकार नहीं है? तो option number three is correct here, knock out combination tournament का प्रकार नहीं है। कक्षा शिक्षण में सबसे अच्छी विधि कौन सी होती है? तो गा नंबर is correct here, व्याख्यान विधि is correct answer. वार्तालाप ऐसी सभी चीज़ों का जोड़ है जो एक व्यक्ति तब करता है जब वह दूसरे व्यक्ति के मन में समझ पैदा करना चाहता है। तो यह कथन किसका है? तो option number one is correct here, L A L N. शारीरिक शिक्षा में समय सारणी को प्रभावित करने वाले कारक कौन से हैं? तो option number four is correct here, उपरोक्त सभी। यानी कि देखिए समय सारणी की बात की जा रही है, विद्यार्थियों की संख्या, टाइम टेबल की बात की जा रही है, उपकरण की उपलब्धता, वातावरण की स्थिति, सभी इसको प्रभावित करते हैं। कक्षा का प्रबंधन निर्भर करता है, option number four is correct here, सिखाई जाने वाली क्रिया के प्रकार पर। पाठ्य योजना की भाषा कैसी होनी चाहिए? तो विधि पूर्वक और संबंधित होनी चाहिए। Option number C is correct here. निरीक्षण समझा जाता है, और देखिए निरीक्षण को क्या समझा जाता है निम्न में से, तो करेक्ट आंसर हम आपको यहाँ पे बता देते हैं। ऑप्शन नंबर जो है C is correct here, गा is correct here, सूक्ष्म अवलोकन की अनुभूति के रूप में निरीक्षण को समझा जाता है। नेक्स्ट, जिम्नास्टिक कला उत्तम प्रकार से सीखी जा सकती है। Option number one is correct here, सहायक सामग्री तथा उपकरणों के प्रयोग से। श्रव्य दृश्य साधन अध्यापक की सहायता करता है क्योंकि, option number two is correct here, यह उसके पाठ को प्रभावशाली बनाता है। श्रव्य दृश्य साधन यानी ऑडियो विजुअल एड्स की बात की जा रही है। किसी भी विद्यालय कार्यक्रमों में से किसे स्पार्क प्लग कहा जा सकता है? स्पार्क प्लग की बात की जा रही है। Option number three is correct here, समय सारणी। अंतर सदनीय प्रतियोगिताएं किसके लिए महत्वपूर्ण होती हैं? Option number four is correct here, सभी के लिए, यानी विद्यालय के लिए, महाविद्यालय के लिए, विश्वविद्यालय के लिए। निम्नलिखित में से कौन सा प्रबंधन का कार्य नहीं है? Option number C is correct here, संघ नेतृत्व जो है वो प्रबंधन का प्रकार नहीं है। इसके अलावा योजना, निर्देशन, कोऑर्डिनेशन, ये सभी प्रबंधन के कार्य में आते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, संस्था की चार दीवारी के अंदर आयोजित प्रतियोगिता को क्या कहते हैं? संस्था के अंदर intramural is correct answer. Next question, खेल प्रतियोगिता करने हेतु प्रबंधन का मुख्य सिद्धांत कौन सा होता है? Option number four is correct here, उपरोक्त सभी, यानी व्यवस्थापन, योजना, आय व्यय लेखा, ये सभी खेल प्रतियोगिता के प्रबंधन में शामिल किए जाते हैं। मूल्यांकन वह निर्धारण है जो कि उद्देश्यों की प्राप्ति कैसे की जाए।
सॉरी मूल्यांकन यह निर्धारण है कि उद्देश्यों की प्राप्ति कैसे की जाए, या कथन किसने दिया था? तो option number one is correct here, Larson and Yoakum ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक्स्ट्रा म्यूलर प्रतियोगिता का उद्देश्य नहीं है? तो option number three is correct here, संस्था का विकास। ओके, मैनेजर क्या करता है पूछा जा रहा है, मैनेजर क्या करता है, एंड ऑप्शन नंबर जो है आपका खा यहाँ पे सही है, यानी कि दोनों का और खा। तो का नंबर ऑप्शन क्या था, देखिए आपको बता देते हैं मैनेजर क्या करता है। जो का नंबर ऑप्शन है प्रशासन और खा नंबर ऑप्शन जो है वो प्रबंधन, तो दोनों ही काम करता है manager. Option number three is correct here, प्रशासन एवं प्रबंधन। खेल सामग्री के चयन में सबसे अधिक ध्यान में रखने वाला जो कारक है वो क्या है? तो option number four is correct here, गुणवत्ता। निम्न में से कौन सा खेल खेल प्रबंधन का कार्य नहीं है? तो option number four is correct here, उपरोक्त में से कोई नहीं। यानी कि देखिए योजना बनाना, संगठन करना और निर्देशन करना, ये सभी खेल प्रबंधन के कार्य में शामिल होते हैं। आरसी डेनियल के अनुसार खेल प्रबंधन के कार्य कौन से हैं? तो option number four is correct here, उपरोक्त सभी, यानी योजना, संगठन एवं नियंत्रण, ये सभी खेल प्रबंधन के कार्य हैं। निम्न में से कौन सा कक्षा प्रबंधन का सिद्धांत नहीं है? Option number three is correct here, school का नाम। तो देखिए समय और स्थान का पूर्व निश्चय, सुरक्षात्मक साधन एवं अध्यापक का अच्छा व्यवहार, ये जो है तो कक्षा प्रबंधन में शामिल किए जाते हैं। Now the last question of the series, challenge प्रतियोगिता कितने प्रकार की होती है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का आंसर भी आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के बताइएगा। तो मिलते हैं आपसे जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, good bye.